नमस्कार दोस्तो हेल्थ इंफो इंडिया यूटूब चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्याज खाने के फाइदे और नुकसान के बारे में समय के साथ भारती रसोई घरों में प्याज का उपयोग बेहत महातपूर हो गया है यह एक स्वा विटामिन सी, विटामिन B6, फोलेट, पोटेशियम, मैगनिसियम और कैल्सियम का अच्छा स्रोथ होता है यह तक तो हमारे सारी रिक सौस्त के लिए महातपूर होते हैं प्याज में मौझूद फाइबर पाचन को सुधारने में मदद करता है और कब जिसे रहत दिलाता है प्याज में विटामिन C और कर्वसेटिन जैसे अंटी ऑक्सिदेंस टाये जाते हैं जो आंतरिक रोगों के खिलाफ लड़ने में मदद कर सकते हैं प्याज को स्वास्त पूर्ण डाइट का हिस्सा माना जाता है और यह आपके लिए फाइबर विटामिन्स और मिनरल्स का मह पूर्ण भूमिका निभा सकता है प्याज में एंटी इंफ्लामिटरी गुड होते हैं जो गले की खरास को कम करने में मदद कर सकते हैं और पेट के रोगों से बचाओ कर सकते हैं प्याज में विटामिन C के साथ साथ एंटी एजिंग प्रॉपरिटीज भी होती हैं जो रस बालों के लिए भी फाइदे मंद होता है और यह बालों को मजबूती और चमकदार बनाने में मदद करता है आए अधिक मात्र में प्याज खाने के नुकसान क्या हो सकते हैं अधिक मात्र में प्याज का सेवन करने से कुछ लोगों को हड्यों की समस्या हो सकती है क्योंक बन सकता है और वे इसे अच्छे से पचाने में समस्या का सामना कर सकते हैं प्याज के सेवन से कुछ लोग को तंतु की समस्या हो सकती है ऐसे ही प्याज खाने के बहुत सारे फाइदे और नुकसान देखने को मिलते हैं उचित होगा कि इसका आप से मित मातरा में सेवन करें और इसके स्वास्त लाब उठाएं। और अगर आपको पहले से कोई समस्या है तो आप इसका सेवन करने से पहले अपने डाक्टर से परामर्स जरूर ले। अगर आपको प्यास से जुड़ी जन करें पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हेल्थ इंफो इंडिया यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आप से एक और ने किसी फ्रेश वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।